हेलो एवरीवन एंड नमस्कार सभी को। आज हम लोग एसिड बेस एंड सॉल्ट्स के सारे एमसीक्यू जो इम्पोर्टेंट है वो हम देखने जा रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन आपको एमसीक्यू दिख का दिख रहा होगा, पहला दिख रहा होगा कि which one of the given is a mineral acid. कौन इसमें मिनरल एसिड है? लैक्टिक एसिड आपका ऑर्गेनिक एसिड है, फॉर्मिक एसिड आपका ऑर्गेनिक एसिड है और आपका टेटेरिक एसिड जो है इमली में पाया जाता है, ये भी आपका ऑर्गेनिक एसिड है। मिनरल एसिड बोलते किसका सर? जो एसिड मिनरल से बना हुआ हो या इनऑर्गेनिक एलिमेंट से बना हुआ हो तो उसे हम बोलते हैं इनऑर्गेनिक एसिड को हम बोलते हैं मिनरल एसिड को बोलते हैं जो मिनरल से बना हो। आ, जो सिंथेटिक एसिड या बोल सकते हैं ऑर्गेनिक एसिड नहीं, उसे हम मिनरल एसिड कहते हैं सर। तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है ये आपका क्या मिनरल एसिड है, एच सी एल, ये आपका स्ट्रॉन्ग एसिड है और ये आपकी जो है मिनरल एसिड होते हैं। क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा सर। क्वेश्चन नंबर टू बोलता है which one of the given is an organic acid. कौन ऑर्गेनिक एसिड है? जो वीक एसिड, ऑर्गेनिक एसिड जो होते हैं वीक एसिड होते हैं। ये जनरली पहले वो कहा जाता था प्लांट और एनिमल से मिलता है, ठीक है, लेकिन बाद में ये साइंटिफिक हुए जो होलर फर्स्ट ने बनाए थे, क्या यूरिया बनाए थे। तो कौन इसमें ऑर्गेनिक एसिड है? वैसा एसिड जो वीक हो और ये आपको क्या मिनरल से प्राप्त ना हुआ हो, उसे हम बोलते हैं ऑर्गेनिक एसिड बोलते हैं। तो ऑर्गेनिक एसिड जो है, ऑर्गेनिक एसिड आपका सिट्रिक एसिड और लैक्टिक एसिड। सिट्रिक एसिड आपका कहाँ लेमन में पाया जाता है या ऑरेंज में, और लैक्टिक एसिड आपके कहाँ मिल्क में पाए जाते हैं। तो आपके सिट्रिक एसिड और लैक्टिक एसिड आपका क्या है, ऑर्गेनिक एसिड है। क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा, both one and three, option D हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट बोलता है, क्वेश्चन नंबर थ्री बोलता है सर, क्वेश्चन नंबर थ्री बोलता है which one of the given is incorrect. कौन इसमें इनकरेक्ट है, ये हमें छांटना है। Acid turns blue litmus to red, ये आपका सही है, जो गलत है वो हमें छांटना है। Aqueous solution of acid conduct electricity, ये भी सही है। Acid react with metal to form hydrogen gas, ये आपके एसिड रिएक्ट करते हैं सर्टेन मेटल से क्या, हाइड्रोजन गैस, ये तीनों आपका सही है, कोई भी इसमें कोई भी गलत नहीं है सर। क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी होगा, ऑप्शन डी होगा, ठीक है, ऑप्शन डी होगा। अब आता है next question, question number four. Question number four कहता है which one of the following, which one of the given acid is used in the treatment of bone marrow and scurvy disease. Scurvy disease आपका विटामिन सी की कमी से होता है और बोन मेरो का ट्रीटमेंट जो है एस्कॉर्बिक एसिड, एस्कॉर्बिक एसिड को यूज किया जाता है बोन मेरो में ट्रीटमेंट के लिए, और स्कर्वी डिजीज के ट्रीटमेंट के लिए एस्कॉर्बिक एसिड का यूज किया जाता है। क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएंगे सर। अब आता है question number five. Question number five में बोलता है acid present in apple is.
एप्पल में कौन एसिड पाया जाता है? ऑक्जेलिक एसिड आपका कहाँ पाया जाता है सर? ऑक्जेलिक एसिड आपका टमाटर में, टोमेटो में पाया जाता है। मेलिक एसिड जो है एप्पल में पाया जाता है। एसिटिक एसिड आपका विनेगर में पाया जाता है। फॉर्मिक एसिड आपका एंट में, नेटल स्टिंग वगैरह में पाया जाता है। तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी। मेलिक, आपकी जो एसिड एप्पल में प्रेजेंट होता है वो एसिड का नाम क्या है? मेलिक एसिड नाम है। क्या नाम है? मेलिक एसिड। क्या हो जाएगा? Option B. ये आपकी जितने भी क्वेश्चंस जो बताया जा रहा है सर, ये आपके पॉलिटेक्निक एग्जाम के व्यू से देखा जाए तो बहुत इंपॉर्टेंट होगा एसिड बेस एंड सॉल्ट्स के। और आप अगर जनरल कॉम्पिटिटिव के एग्जाम देने जा रहे हैं तो उसके एग्जाम के व्यू से भी ये आपके क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट होंगे। और आप अगर बोर्ड भी देने जा रहे हो, टेंथ बोर्ड का जो अभी नज़दीक है, उसमें भी आपके क्वेश्चंस डायरेक्टली पूछ लिए जाएंगे। तो अब आता है question number six. Question number six आपका बोलता है which one of the given is hydra acid. कौन इसमें हाइड्रा एसिड है? तो सभी इसमें जिसमें H प्लस आयंस प्रेजेंट होते हैं उसको क्या बोलते हैं सर? हाइड्रा एसिड बोलते हैं। तो ये आपके चारों जो है आपका हाइड्रा एसिड है। क्या है? चारों आपका हाइड्रा एसिड है सर। ठीक है, तो अब चलते question number seven. Question number seven आपका बोलता है most of the oxides of metals when react with acid form. जब most of the oxide metal, metal oxide बोले तो मेटल ऑक्साइड आप एन ए टू ओ ले लो। एन ए टू जब एसिड के साथ रिएक्ट करवा देते हैं एच सी एल से, तो आपका बन जाता है क्या सर? आपका बनता है एन ए सी एल और क्या बनता है? वाटर बन जाता है। और क्या बन जाता है? वाटर बन जाता है। तो ये आपका क्या देता है? सॉल्ट देता है। क्या देता है सर? सॉल्ट देता है। जनरली क्या देता है? सॉल्ट देता है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। क्या देता है? सॉल्ट देता है। जब मेटल ऑक्साइड रिएक्ट करता है तो क्या देता है? सॉल्ट देता है। ठीक है, ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। क्वेश्चन नंबर एट आपका बोलता है generally when certain metal react with acid they release hydrogen gas. जब मेटल अगर आपका एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो ये क्या देता है सर? हाइड्रोजन एच टू गैस देता है। क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाता है कि मेटल जब भी एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो हमें क्या हाइड्रोजन गैस मिलता है। अब आता है क्वेश्चन नंबर नाइन कि which one of the given is formed, which one of the given is formed when sodium hydrogen carbonate react with hydrochloric acid. Sodium carbonate को सोडियम बाइकार्बोनेट या hydrogen carbonate N A H C O three को जब हम एच सी एल से रिएक्ट कर देते हैं सर, तो क्या बनता है आपका? एन ए सी एल बनता है, एन ए सी एल बनता है प्लस वाटर बनता है और क्या बनता है? कार्बन डाइऑक्साइड बनता है सर, और कार्बन डाइऑक्साइड बनता है। मीन्स कि आपके सोडियम क्लोराइड भी बनेगा, आपकी कार्बन डाइऑक्साइड बनेंगे, वाटर भी बनेंगे, मीन्स कि ऑल ऑफ दीज ये तीनों आपके बनते हैं। क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा। तो आपके ये पॉलिटेक्निक एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप जरूर इस वीडियो को देखें और शेयर करें, आप अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें। ठीक है, तो और आपका आता है नेक्स्ट क्वेश्चन कि ए, ए स्ट्रॉन्ग एसिड इज.
स्ट्रॉन्ग एसिड है जो है सर वो कंप्लीटली आयनाइज हो जाता है वाटर में, जैसे इसको घोलते तो क्या होता है, कंप्लीटली आयनाइज में मीन्स की आयंस में टूट जाते हैं। तो completely get ionized in water क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए होगा। आपके जो वीक एसिड होते हैं वो पार्शली आयनाइज्ड होते हैं वाटर में, वो कंप्लीटली डिजॉल्व नहीं होते, डिसोसिएट नहीं होते वाटर में। लेकिन स्ट्रॉन्ग एसिड जो है वो कंप्लीटली आपका एच, जैसे एच सी एल है वो कंप्लीटली क्या हो जाएगा, एच प्लस और सी एल माइनस में टूट जाएगा। किसमें, वाटर में जब डालोगे तो एच प्लस और सी एल माइनस में टूट जाएगा स्ट्रॉन्ग एसिड। तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए होगा सर। क्वेश्चन नंबर 11 बोलता है which which of the following is a strong base, कौन इसमें स्ट्रॉन्ग बेस है? तो आपके कैल्शियम हाइड्रोक्साइड ये आपकी वीक बेस है। आप खाते हैं चुन्ना खेनी में मिला के जो खाया जाता है ना तंबाकू में, तो ये आपकी क्या कैल्शियम हाइड्रोक्साइड क्या है, वीक बेस है सर। आपके मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड एंटा एसिड में यूज किया जाता है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया इसी को कहते हैं। तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड को भी हम यू खाते हैं, तो ये क्या है, वीक बेस है। Ammonium hydroxide N H four O H, ये आपकी भी क्या है, वीक बेस है। पोटासियम हाइड्रोक्साइड जो है सर आपकी स्ट्रॉन्ग बेस है, अगर आप वाटर में डालोगे तो ये क्या कंप्लीटली डिसोसिएट कर जाएगा, कंप्लीटली आयनाइज्ड हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, स्ट्रॉन्ग बेस। ऑप्शन डी जो है आपका क्या है, पोटासियम हाइड्रोक्साइड आपका स्ट्रॉन्ग बेस है सर। अब आता है question number 12, which of the following is used as an antacid, कौन एंटासिड की तरह यूज करते हैं? तो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को हम एंटासिड की तरह यूज करते हैं। एंटासिड क्या होता है सर, या मेरे पेट में क्या एसिड जनरेट हो गया, एसिड जनरेट हो गया, हम क्या करेंगे वहाँ पे बेस डालेंगे, बेस जब लेंगे क्या करेगा, न्यूट्रलाइज कर देगा। तो एंटासिड हुआ क्या कि बेस ले रहे, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट खा लिए, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड खा लिए, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड खा लिए, तो क्या हो जाएगा, जो एसिड प्रोड्यूस हुआ होगा ज़्यादा वो क्या करेगा, न्यूट्रलाइज कर देगा, एसिड को न्यूट्रलाइज करके क्या बना देगा, सॉल्ट बना देगा और वाटर बना देगा। क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ दिस जो है एंटासिड है। क्या हो जाएगा, तीनों आपके एंटासिड है सर। अब आता है question number 7, which one of the given 13, आपका क्वेश्चन नंबर 13 बोलता है क्या कि which one of the given is the pH value of pure water, कि प्योर वाटर का जो पीएच वैल्यू होता है वो क्या होता है सर, पीएच वैल्यू जो होता है प्योर वाटर का वो क्या होता है, इज इक्वल टू 7 होता है। क्या होता है, 7 होता है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी होगा। अब आता है question number 14, which one of the given is true, कौन आपके ट्रू दिए हुए, if a substance has a pH value of 4, 4 pH अगर लेस देन क्या है, 7 है सर, अगर पीएच लेस देन 7 है, पीएच कितना है, 4 है, 4 है तो क्या होगा, ये एसिड होगा। क्या होगा, एसिड होगा। क्या हो जाएगा, सब्सटेंस इज एन एसिड। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। ये पीएच वैल्यू 4 है मीन्स की ये एसिड है, सब्सटेंस क्या है, एसिड है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएंगे। तो आप ये वीडियो को please like share and subscribe जरूर करें, जरूर करें और शेयर करें अपने दोस्तों में कि वो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो का लाभ ले सकता है सर। ठीक है, ये पॉलिटेक्निक के एग्जाम में या जनरल कंपटीशन के एग्जाम में आप देने जा रहे हो या बोर्ड का एग्जाम देने जा रहे हो तो ये आपके क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट होंगे। अब आता है question number 15, which one of the given is true, If a substance has pH value of seven, अगर आपका पीएच वैल्यू कितना है सेवन है, तो सेवन पीएच वैल्यू है तो क्या हो जाएगा सर, ए न्यूट्रल, जो सब्सटेंस होगा वो न्यूट्रल सब्सटेंस होगा, क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी होगा, ऑप्शन सी होगा sir. Next question, question number sixteen, question number sixteen बोलता है in which one of the given reaction a salt is reacting with a base. Salt क्या कर रहा है, बेस से रिएक्ट कर रहा है, किसमें, यहाँ देखो आपके बेस और एसिड है, तो आपके क्या बोल रहा है कि आपके सॉल्ट जो रिएक्ट कर रहा है किससे कर रहा है, बेस से रिएक्ट कर रहा है, वो एग्जाम्पल हमें छांटना है, ठीक है। तो यहाँ पे बेस और एसिड रिएक्ट करके क्या बना रहा है, सॉल्ट एंड वाटर बना रहा है। दूसरा में आपका बेस, बेस और एसिड रिएक्ट कर रहा है सर। तीसरा में भी आपका बेस और एसिड रिएक्ट कर रहा है। चौथा ऑप्शन देखो, चौथा डी जो है ये आपका एमोनियम हाइड्रोक्साइड क्या है, बेस है, और आपका aluminium sulphate A L two होना चाहिए, S O four whole thrice होना चाहिए, ठीक है, A L two S O four whole three होना चाहिए। ये आपका क्या है सर, सॉल्ट है। बेस और सॉल्ट जब रिएक्ट कर रहा है तो क्या बना रहा है, अल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड बना रहा है और एमोनियम सल्फेट बना रहा है। ये क्या डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, ये याद रखिएगा। तो ये आपका क्या हो गया, आपके ऑप्शन डी जो है आपका क्या हो जाएगा, सॉल्ट जो है बेस से रिएक्ट कर रहा है सर, क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। अब चलते question number, question number seventeen, question number seventeen आपका बोलता है क्या, which one of the following is commonly known as blue vitriol and is used for fungicide. Fungicide कि कौन इसमें आपका ब्लू विट्रल है और फंगिसाइड में यूज किया जाता है, तो ब्लू विट्रल आपका सर कॉपर सल्फेट है, copper sulphate dot five water formula होता है, ये आपका ब्लू विट्रल कहलाता है और आप फंगिसाइड में यूज किया जाता है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा, कॉपर सल्फेट। अब आता है next question, question number eighteen sir. Question number eighteen आपका है क्या कि which one of the following, which one of the following is formed when calcium hydroxide react with carbon dioxide. जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड से रिएक्ट करता है तो क्या बनता है सर, क्या बनता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जब वाटर से रिएक्ट करता है, किससे, कार्बन डाइऑक्साइड से, तो क्या बनता है आपका, आपका बनता है कैल्शियम कार्बोनेट। कैल्शियम कार्बोनेट बनता है और क्या बनता है सर, वाटर बनता है। कैल्शियम कार्बोनेट और क्या बनता है, वाटर बनता है सर। जब कार्बन डाइऑक्साइड से रिएक्ट करता है क्या हो जाएगा, सॉल्ट एंड वाटर, क्या हो जाएगा आपके ऑप्शन डी हो जाएंगे, सॉल्ट और क्या बनता है, वाटर बनता है सर, सॉल्ट एंड वाटर बनता है, सॉल्ट एंड वाटर बनता है, क्या हो जाएगा, both B and C, option D हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपके बोलते हैं नाइनटीन, नाइनटीन बोलता है, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन बोलता है सर कि which of the following phenomena occurs when acid is mixed with water. जब एसिड अगर वाटर के साथ मिक्स्ड हो जाता है, एसिड जब वाटर के साथ मिक्स्ड हो जाता है तो क्या होता है, ये, ये आपके डाइल्यूशन होते हैं और आयोनाइजेशन होते हैं। ये पानी में ये क्या हो गया, एसिड जब वाटर में मिक्स्ड होता है सर तो ये क्या डाइल्यूट हो गया, डाइल्यूशन होता है और आपकी एसिड क्या हो जाएंगे, आयोनाइज्ड हो जाएंगे। क्या हो जाएगा, बोथ ऑप्शन, ऑप्शन जो बी और सी जो होगा ये आपके सही हैं। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा सर। क्या हो जाएगा, option B and C are correct, ऑप्शन सी करेक्ट होगा, क्योंकि आपके जब वाटर में एसिड को जब वाटर में मिक्स करते हैं तो ये डाइल्यूट भी हो रहा है, पानी मिक्स हो रहा है मतलब कि डाइल्यूट हो रहा है, और आपका एसिड जो है वो क्या आयनाइज हो रहा है, मीन्स कि आयंस में टूट हो रहे हैं, टूट रहे हैं, डिसोसिएट हो रहे हैं। समझ में आ गया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपका बोलता है कि which one among the given is a weak base, कौन इसमें वीक बेस है हमें बताना है सर। सोडियम हाइड्रोक्साइड आपका क्या है, आपका स्ट्रॉन्ग बेस है, क्योंकि अगर वाटर में आप डालोगे तो ये कंप्लीटली डिसोसिएट करेगा। पोटासियम हाइड्रोक्साइड भी आपका क्या है सर, आपका स्ट्रॉन्ग बेस है, आप वाटर में डालोगे तो क्या कंप्लीटली डिसोसिएट करेगा। एमोनियम हाइड्रोक्साइड आपका जो है सर वो वीक बेस है, ये अगर आप वाटर में डालते हो तो ये पार्शली डिसोसिएट करेगा, करेगा भी नहीं भी करेगा, इसलिए आपका क्या एमोनियम हाइड्रोक्साइड क्या है, वीक बेस है। ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके दिख रहे होंगे क्वेश्चन नंबर 21। 21 बोलता है कि which acid is used in cola to give it a biting sharp taste, कि कोला में कौन हम यूज करते हैं, एसिड को यूज करते हैं जो बीटिंग शार्प टेस्ट देता है, तो टेटेरिक एसिड को यूज किया जाता है। कि आप कहाँ पाया जाता है, इमली में पाया जाता है सर। टेटेरिक एसिड को कोला में यूज करते हैं, कोला में जो हमें बिट थोड़ा शार्प टेस्ट देता है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका आता है 22, आपका range of pH scale, pH scale का रेंज कहाँ से कहाँ तक होता है सर, जीरो से 14 तक होता है। कहाँ से, जीरो से 14 तक होता है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएंगे, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23 बोलता है due to excess passing of carbon dioxide through the aqueous solution of slaked lime its milkiness fade because. क्या होता है कि कैल्शियम, आपको पता है कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में हम क्या करते हैं, क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लिमिटेड में पास करवाते हैं सर। लिमिटेड में अगर कार्बन डाइऑक्साइड पास करवाते हैं तो क्या बनाता है, कैल्शियम कार्बोनेट बनाता है। क्या बनाता है, कैल्शियम कार्बोनेट, और क्या बनाता है, वाटर बनाता है। वही क्या होता है आपका जो लाइम वाटर वो कैसा हो जाता है, स्लेक्ड लाइम जो है कैसा हो जाता है सोल्यूशन, वो आपका मिल्की कलर हो जाता है, मिल्की कलर हो जाता है, टर्न्स इनटू मिल्की। लेकिन वही आपका स्लेक्ड लाइम के सोल्यूशन में, स्लेक्ड लाइम के सोल्यूशन में कार्बन डाइऑक्साइड को ज़्यादा पास करवा दिए, एक्सेस में कार्बन डाइऑक्साइड पास करवा दिए सर, तो क्या बना लेता है ये, एक्सेस में जैसे पास करवाते हैं तो क्या बनाता है, कैल्शियम बाइकार्बोनेट बना लेता है। क्या बना लेता है, कैल्शियम बाइकार्बोनेट। और ये क्या करता है, जो मिल्की रहता है उसको क्या करता है, फेड बना देता है, हटा देता है। तो कैल्शियम बाइकार्बोनेट बना लेता है। क्या बना लेता है, आपके ऑप्शन बी हो जाएंगे, कैल्शियम बाइकार्बोनेट प्रोड्यूस हो जाता है, जिसके कारण मिल्कीनेस जो है वो फेड, फीका हो जाता है और डिसअपियर हो जाता है सर। आपके सोल्यूशन जो है वो आपके क्या क्लियर विजन आने लगता है। समझ में आ गया। अब आता है क्वेश्चन नंबर 24 बोलता है कि when acid dissolve in water it release. जब वो एसिड को वाटर में डिजोल्व करते हैं, एसिड को वाटर में डालते हैं, एसिड को वाटर में डालते हैं तो ये क्या सर H प्लस आयन बाहर देता है। H प्लस आयन क्या करता है, रिलीज करता है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। अब आता है क्वेश्चन नंबर 25। 25 आपका बोलता है which element is always present in Arrhenius acid. Arrhenius acid में जहां पे H प्लस आयन या हाइड्रोजन एलिमेंट आपके प्रेजेंट होंगे उस एसिड को हम क्या बोलते हैं, आर्हेनियस एसिड बोलते हैं सर। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा कि जिस एसिड में H हाइड्रोजन गैस प्रेजेंट है, हाइड्रोजन एलिमेंट प्रेजेंट है, उसे हम आर्हेनियस एसिड बोलते हैं। जैसे H two S O four हो गया, एच सी एल बोल दिए, ये सब क्या आर्हेनियस एसिड है। जहाँ पे H प्लस आयन मिले उसे हम आर्हेनियस एसिड कहते हैं सर। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी होगा। अब आता है क्वेश्चन नंबर 26। 26 बोलता है क्या, methyl red colour in acidic medium. Acidic medium में आपका कैसा कलर हो जाता है, मिथाइल ऑरेंज से, ऑरेंज से क्या रेड चेंज कर जाता है, और बेसिक में क्या हो जाता है, ऑरेंज से क्या येलो चेंज करता है। मिथाइल रेड कलर जो है ये आपका इंडिकेटर है। एसिडिक मीडियम में क्या हो जाता है, ऑरेंज से रेड हो जाता है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा सर, ऑप्शन सी हो जाएंगे। अब आता है क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन नंबर 27 आपका बोलता है क्या, क्वेश्चन नंबर 27 आपका बोलता है the chemical formula of gypsum. Gypsum का केमिकल फार्मूला क्या होता है, जिप्सम का केमिकल फार्मूला होता है calcium sulphate, calcium C A S O four dot two water molecule होता है सर, टू वाटर मोलिक्यूल्स। क्यों ऑप्शन दिखा, ऑप्शन बी दिखा, ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएंगे। अब आता है question number next, question number 28। Question number 28 आपको बोलता है क्या, during the preparation of hydrochloric acid gas H C L gas on a humid day, the gas is usually pass through the guard tube containing C A C L two calcium chloride, ठीक है। The purpose of using calcium chloride. आप क्या बोलते हैं, गार्ड में जो है सर, गार्ड में जो है, गार्ड में जो है वो क्या यूज किया जाता है, गार्ड में आपका कैल्शियम क्लोराइड का गार्ड यूज किया जाता है। क्यों यूज किया जाता है, क्योंकि जो मॉइस्चर है आपके एच सी एल में, आपके हाइड्रोक्लोरिक गैस में, जो हाइड्रोजन क्लोराइड गैस में आपका जो एस आपके मॉइस्चर है, मॉइस्चर वाटर है, वो क्या करेगा, C A C L two guard जो है उसको एब्जॉर्ब कर लेगा सर। कैल्शियम क्लोराइड क्या करेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा। तो to absorb moisture from H C L gas, H C L gas में जो आपका मॉइस्चर है वो कौन, आपके सी सी एल टू का पर्पस है कि इसको मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेना। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाता है सर। अब आता है क्वेश्चन नंबर 29। 29 आपका बोलता है which one is different from others, कौन आपका डिफरेंट है बाकी दूसरे से। Nitric, nitric acid H N O three, ये आपका क्या है सर, स्ट्रॉन्ग एसिड है, स्ट्रॉन्ग एसिड है। Sulphuric acid H two S O four, ये क्या है सर, आपका स्ट्रॉन्ग एसिड है। टेटेरिक एसिड आपका क्या है सर, वीक एसिड है, कहाँ पाया जाता है, इमली में पाया जाता है, टेमरिंड में पाया जाता है। Phosphoric acid sir H three P O four, H three P O four phosphoric acid, ये आपका क्या स्ट्रॉन्ग एसिड है। तो आपका टेटेरिक एसिड क्या है, वीक एसिड, ये आपका सबसे अलग है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएंगे सर। अब आता है क्वेश्चन नंबर थर्टी, थर्टी क्या बोलता है सर कि soda ash chemical formula, soda ash का केमिकल फार्मूला क्या होता है, सोडियम कार्बोनेट होता है, N A two C O three. अगर आप इसको हीट कर देते हैं सोडियम बाई सोडियम कार्बोनेट को, आप जो वॉशिंग सोडा को हीट कर देते हैं तो क्या मिलता है, सोडियम कार्बोनेट बोलते हैं। सोडियम कार्बोनेट ही आपका क्या है, सोडा ऐश का फॉर्मूला है। क्या जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा सर। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। अब आता है question number thirty one, thirty one बोलता है आपका क्या, common salt beside being used in the kitchen can also be used as raw material for the production of. तो कॉमन सॉल्ट को किचन में तो यूज करते हैं खाने के लिए, लेकिन रॉ मटेरियल प्रोडक्शन के लिए, किसका प्रोडक्शन के लिए रॉ मटेरियल की तरह यूज करते हैं। तो एन ए सी एल जो है सर, हम क्या बेकिंग पाउडर को बनाने में यूज करते हैं और आपका वॉशिंग सोडा को बनाने में यूज कर जाते हैं। तो ए एंड बी जो हो जाएगा ऑप्शन वो आपके सही होंगे। तो ऑप्शन सी जो है ए एंड बी ये आपके सही होंगे। बेकिंग पाउडर और आपका वॉशिंग सोडा बनाने में कॉमन सॉल्ट का यूज होता है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी होगा सर। अब आता है question number thirty two, thirty two बोलता है level of pH found in anti acid solution. तो आपकी जो एंटी एसिड का सोल्यूशन होता है ये क्या आपके जो बेस होना चाहिए क्या होना चाहिए, जो एंटी एसिड का जो आपके पीएच वैल्यू है वो क्या होना चाहिए, ठीक है, level of pH value, pH value means कि आपके वीक बेस होना चाहिए, स्ट्रॉन्ग बेस तो नहीं होना चाहिए। तो वीक बेस होना चाहिए तो क्या होना चाहिए आपकी ग्रेटर देन इक्वल टू क्या होना चाहिए, सेवन होना चाहिए। ग्रेटर देन इक्वल टू क्या होना चाहिए, सेवन। ग्रेटर देन टेन क्यों नहीं होगा, ये आपके स्ट्रॉन्ग बेस हो जाएगा और स्ट्रॉन्ग बेस को एंटी एसिड सोल्यूशन में यूज नहीं कर सकते हैं sir. Level of pH found in anti acid solution, anti acid में क्या पाया जाता है, ये आपका greater than equal to seven होना चाहिए, but less than equal to कितना, ये सेवन से लेकर क्या टेन पॉइंट फाइव के बीच में आपका पीएच वैल्यू होना चाहिए सर, किसका, एंटी एसिड सोल्यूशन का। समझ में आ गया, तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी होगा। अब आता है क्या question number thirty three, thirty three बोलता है black ash is, black ash जो होता है बेरियम सल्फाइड को जब जलाते हैं, barium sulphide, barium B A S को जब हम जलाते हैं बेरियम सल्फाइड को, तो ये आपका ब्लैक आश देता है सर। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएंगे, ऑप्शन बी हो जाएगा। Next question, question number thirty four, thirty four आपका बोलता है when electricity passes through N A C L aqueous solution. जब इलेक्ट्रिसिटी को हम एन ए सी एल से पास करवाते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को हम एन ए सी एल से पास करवाते हैं, ठीक है, पास करवाते हैं N A C L solution में, और यहाँ के एक्वा सोल्यूशन है, वाटर भी है, तो क्या क्या मिलेगा सर, एन ए प्लस तो मिलेगा, एन ए मिलेगा, सी एल टू मिलेगा और क्या मिलेगा, हाइड्रोजन गैस भी मिलेगा। तो sodium metal is deposited, sodium metal भी डिपॉजिट होगा। Only chlorine gas is produce, chlorine gas भी प्रोड्यूस होगा। Chlorine and hydrogen gas are produce, chlorine gas और हाइड्रोजन गैस भी प्रोड्यूस्ड होंगे सारे, क्योंकि एक्वस है ना, तो एच टू गैस भी तो इवॉल्व होगा, सोडियम मेटल भी आपका डिपॉजिट होगा और आपकी क्लोरीन गैस भी होंगी। क्या हो जाएगा, all of the given are produce, option D हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा, क्योंकि एक्वस है, अगर ड्राई लेते तब होता, एक्वस है, समझा गया, इसलिए सारा चीज आपको मिलेगा, सोडियम मेटल भी मिलेगा, क्लोरीन गैस भी मिलेगा, हाइड्रोजन गैस भी आपको इवॉल्व होंगे, प्रोड्यूस होंगे। क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ दी जो हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 35 बोलता है आइडेंटिफाई दी एलिमेंट। एलिमेंट को क्या करना है, आइडेंटिफाई करना है कि it is a white translucent solid, ये क्या है, ट्रांसलूसेंट, व्हाइट ट्रांसलूसेंट सॉलिड है। ट्रांसलूसेंट बोले तो आर पार मतलब धुंधला दिखने वाला, ये व्हाइट सब्सटेंस है, सॉलिड है। It is readily react with water and produce an alkaline solution. ये वाटर से तुरंत रिएक्ट करता है, वेरी फास्ट रिएक्ट करता है और ये क्या अल्कलाइन सोल्यूशन बना लेता है सर, बेसिक सोल्यूशन बनाता है। It is stored in kerosene. इसको क्या केरोसिन में स्टोर करते हैं। केरोसिन में क्यों करते हैं, क्योंकि ये आपके एयर में रिएक्ट कर जाता है और सोडियम ऑक्साइड बना लेता है। सोडियम और पोटासियम दो ऐसा मेटल है वो बहुत फास्ट रिएक्ट करता है और सोडियम एक ऐसा मेटल है सर जो आपके व्हाइट ट्रांसलूसेंट सॉलिड होता है, ये वाटर से तुरंत वेरी फास्ट रिएक्ट करता है और ये अल्कलाइन सोल्यूशन क्या है, एन ए ओ एच बना लेता है। और क्या इसको हम स्टोर कहाँ करके रखते हैं, आप केरोसिन ऑयल में रखते हैं। क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा सर। क्या हो जाएगा, सोडियम मेटल होगा, ऑप्शन ए होगा। अब आता है question number 36, bleaching powders chemical name is. Bleaching powder का केमिकल नेम क्या होता है, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड इसका केमिकल नेम होता है, C A O C L two, ये आपका फार्मूला होता है सर। और उसका केमिकल नेम जो है ब्लीचिंग पाउडर का वो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड होता है। कोई दिखा, ऑप्शन बी दिखा, ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा सर। क्वेश्चन नंबर 37 बोलता है कि the colour of methyl orange is basic medium. In basic medium base में मिथाइल ऑरेंज का कलर कैसा होता है, ऑरेंज से क्या हो जाता है सर, येलो हो जाता है। बेसिक मीडियम में ओ, ओ, क्या ऑरेंज से क्या हो जाता है, येलो हो जाता है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा सर। आपका pH, the pH of commonly use toothpaste is, toothpaste में जो आपका पीएच यूज होता है वो क्या होता है, ग्रेटर देन इक्वल टू क्या हो जाना चाहिए, 7 होना चाहिए। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी होना चाहिए, ठीक है। या आपका जो इसका पीएच वैल्यू होना चाहिए 7 से लेकर 10.5 के बीच में होना चाहिए सर, ठीक है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। अब आता है question number 39। Question number 39 आपका बोलता है क्या कि phenolphthalein colour in basic medium is, is आपका क्या होता है, आपके फेनोथलिन जो है कलर आपके बेसिक मीडियम में क्या होता है, आपके पिंक होता है। कलरलेस से कैसा हो जाता है, पिंक कलर हो जाता है। कहाँ पे, आपके बेसिक मीडियम में। और फेनोथिलिन जो है कलरलेस होता है किसमें, आपके फेनोथिलिन कलर जो होता है ये आपके एसिडिक मीडियम में कलरलेस हो जाता है, ठीक है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा सर। फेनोथिलिन कलर जो है बेसिक मीडियम में कैसा पिंक कलर हो जाता है और एसिडिक मीडियम में कैसा हो जाता है, कलरलेस हो जाता है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएंगे। अब आता है क्वेश्चन नंबर 40। क्वेश्चन नंबर 40 बोलता है when sodium hydroxide react with zinc it produce. Zinc को जब हम रिएक्ट करवाते किससे, सोडियम हाइड्रोक्साइड से सर। जिंक कैसा है, जिंक मेटल जो है एम्फोटेरिक नेचर शो करता है, मीन्स कि ये एसिड से और बेस से भी रिएक्ट कर सकते हैं। अल्युमिनियम और जिंक आपका एम्फोटेरिक ऑक्साइड बनाता है। जब रिएक्ट करता है तो क्या बनाएगा, सोडियम जिंकेट बनाता है, N A two, N A two Z N, Z N O two बनाता है। और क्या इवोल्व करता है सर, हाइड्रोजन गैस इवॉल्व करता है, बाहर निकलता है, रिलीज करता है। इसको रिएक्शन को बैलेंस कर देते हैं, रिएक्शन मेरा बैलेंस हो गया सर, ठीक है। तो ये इसका नाम है क्या, सोडियम जिंकेट। क्या नाम है, सोडियम जिंकेट और हाइड्रोजन गैस हमें मिलता है। क्या मिलेगा, option C, sodium zincate and hydrogen gas. Sodium zincate का फॉर्मूला क्या होता है, N A two Z N O two होता है सर, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा। ये अगर क्वेश्चन आपको समझ में आ रहा है तो प्लीज आप दोस्तों के साथ शेयर करें और ये आपको वीडियो इस तरह आपका और आते रहेगा। जो आपके पॉलिटेक्निक एग्जाम आप देने जा रहे हैं तो चुटकियों में आपको, आपको ये सरकारी गवर्नमेंट कॉलेज आपको पक्का 100% आपको मिलेंगे। अगर आप ये सब क्वेश्चंस करके जा रहे हैं एग्जाम में तो आपको 100% आपको सरकारी कॉलेज मिलेगा, ठीक है। तो चलिए आगे क्वेश्चन हम देखते हैं 41 का। 41 बोलता है you are given 3 unknown solutions. आपके 3 अननोन सॉल्यूशन दिया हुआ है जिसका पीएच वैल्यू 6, 8 एंड 9.5 रिस्पेक्टिवली है। तीनों का पीएच वैल्यू हमें दे दिया गया है। पहला का आपका 6 दिया हुआ है, दूसरा का 8 दिया हुआ है और तीसरा का 9.5 दिया हुआ है। तो which solution will contain maximum O H minus ion, तो कौन इसमें ओ एच माइनस आयन ज़्यादा कंटेन, जो ज़्यादा बेसिक होगा, जो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बेसिक बेस होगा वो ज़्यादा, वो ज़्यादा क्या देगा, मैक्सिमम ओ एच माइनस देगा, आयन देगा। तो जिसका पीएच वैल्यू ज़्यादा होगा वो उसका बेस स्ट्रेंथ होगा और वो ओ एच माइनस ज़्यादा देगा। तो 9.5 यहाँ पे सबसे ज़्यादा है, मीन्स कि सैंपल 3 सोल्यूशन जो है वो O H minus ion maximum देगा सर। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, ऑप्शन सी हो जाएगा। अब आता है क्वेश्चन नंबर 42। 42 आपका बोलता है pH of gastric juices. PH of gastric juice जो होता है सर ये आपका एच सी एल होता है। गैस्ट्रिक जूस जो आपके पेट में स्टोमक में रिलीज होता है, gastric juice H C L, hydrochloric acid आपका जनरेट होता है। इसका पीएच वैल्यू जो होता है ये आपका 3.5 से नीचे होता है, 3.5 से नीचे होता है ये आपका, लेकिन यहाँ पे आपका जो होता है 3.5 से नीचे होता है, कोई भी हमें नहीं दिख रहा है, तो लेस देन 6.5 भी बोल सकते हैं, 5 लेकिन इसका नहीं होता है। समझ में आ गया? तो आप यहाँ 6.5 से नीचे आप मार सकते हो, ये वाला ऑप्शन ये हो सकता है सर।
अब आता है क्वेश्चन नंबर 43। 43 आपको बोलता है the chemical formula of plaster of Paris. Chemical formula जो है प्लास्टर ऑफ पेरिस का क्या होता है आपका calcium sulphate, calcium sulphate dot half water होता है sir, half molecule of water होता है। क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएँगे। अब आता है क्वेश्चन नंबर 44। 44 आपका बोलता है ammonium sulphate salt is, ammonium sulphate जो सॉल्ट है वो कैसा नेचर का है वो बताना है। एमोनियम सल्फेट का सबसे पहले फॉर्मूला लिखो, N H four whole twice whole twice S O four होता है। ये आपका एमोनियम सल्फेट का सॉल्ट है। तो अगर ओ एमोनियम हाइड्रोक्साइड, यहाँ ओ एच आ जाएगा, एमोनियम हाइड्रोक्साइड बनेगा और यहाँ पे H two S O four. तो आपके जो है weak base, weak base ammonium hydroxide weak base और स्ट्रॉन्ग एसिड से बना हुआ है। तो सॉल्ट कैसा होगा सर? सॉल्ट आपका एसिडिक नेचर का होगा। सॉल्ट कैसा होगा? एसिडिक नेचर का हो जाएगा। तो सॉल्ट कैसा है? एसिडिक सॉल्ट होगा सर। क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएँगे, क्योंकि आपके वीक बेस एमोनियम हाइड्रोक्साइड और आपके H two S O four strong acid से बना हुआ है। क्या करो, वाटर में जैसे डालोगे तो क्या बनेगा? एमोनियम हाइड्रोक्साइड, एमोनियम हाइड्रोक्साइड और H two S O four बनेगा। तो क्या हो जाएगा? आपका जो सॉल्ट है वो स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस से बना हुआ है, मीन्स कि आपका सॉल्ट जो होगा एसिडिक नेचर का हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएँगे। अब आता है क्वेश्चन नंबर 45। क्वेश्चन नंबर 45 बोलता है which of the following acid never forms acidic salt. कौन इसमें आपका एसिडिक सॉल्ट कभी नहीं बनाएगा? मीन्स कि वीक सॉल्ट अगर वीक एसिड होगा वो आपका स्ट्रॉन्ग ए एसिडिक सॉल्ट कभी नहीं बनाता है वीक एसिड। तो यहाँ पे देखो एच सी एल आपका क्या स्ट्रॉन्ग एसिड है सर, एच आपके फास्फोरिक एसिड जो है आपके क्या स्ट्रॉन्ग एसिड है, H two S O four आपका क्या स्ट्रॉन्ग एसिड है सर। तो ये सब क्या है आपके स्ट्रॉन्ग एसिड बना, आपके एसिडिक सॉल्ट बना सकते हैं। लेकिन आपके जो weak acid H two C O three ये कार्बनिक एसिड है और ये आपका वीक एसिड है, और वीक एसिड कभी नहीं आपका एसिडिक सॉल्ट बनाता है। क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, आपका जो ये है डी, ठीक है। तो आपके ऑप्शन जो ऑप्शन बी है डी ओनली जो ऐसा सॉल्ट है वो आपका एसिडिक सॉल्ट कभी नहीं बनाएगा। क्या हो जाएगा आपकी कार्बनिक एसिड, ऑप्शन बी हो जाएगा सर। क्वेश्चन नंबर 46 आपका बोलता है, 46 आपका बोलता है vinegar is used in pickling as it. जो पिकल में विनेगर का क्यों यूज किया जाता है? क्योंकि ये माइक्रोब के जो ग्रोथ होते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो वहाँ पे ग्रोथ होते हैं कि पिकल को खराब होने से रोकता है, प्रिवेंट करता है। क्या हो जाएगा option B, prevent the growth of microbes, ठीक है, ऑप्शन बी कि आपके विनेगर को इसलिए अचार में ऐड करते हैं क्योंकि ये आपका अचार खराब होने से क्या करता है, प्रिवेंट करता है, बचाव करता है सर। क्या हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएँगे। अब आता है क्वेश्चन नंबर 47। 47 आपका बोलता है pH scale of neutral solution. Neutral solution का पीएच वैल्यू क्या होता है आपका 7 होता है। क्या होता है 7 होता है। ऑप्शन क्या हो जाएँगे बी हो जाएँगे सर। तो अगर ये आपको समझ में आ रहा है तो प्लीज़ आप शेयर करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। और आपके पॉलिटेक्निक का एग्जाम देने जा रहे हो, जनरल कॉम्पिटिटिव का एग्जाम दे रहे हो, या आप अगर किसी भी एग्जाम बोर्ड का एग्जाम देने जा रहे हो तो ये वीडियो को अवश्य देखकर जाए, ये वीडियो को जरूर देख के जाए, ठीक है। अब आता है क्वेश्चन नंबर 48। क्वेश्चन नंबर 48 बोलता है which of the following, which of the following acid are edible. कौन एसिड हम खा सकते हैं सर? तो आप सिट्रिक एसिड को खा सकते हो क्योंकि ये लेमन और आपका ऑरेंज में पाया जाता है। टेटेरिक एसिड को खा सकते हो, ये आपका कहाँ पे, टेमरिंड आपके इमली में पाया जाता है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड आपका स्ट्रॉन्ग एसिड है सर, ये एसिड को, ये मिनरल एसिड है, ये एसिड को आप नहीं खा सकते हो। कार्बोनिक एसिड आपका मिनरल एसिड है लेकिन वीक एसिड है, ये आपका कोका कोला, ठीक है, सॉफ्ट ड्रिंक जो है उसमें ऐड किया जाता है। तो आप A B C, citric acid, tartaric acid और कार्बोनिक एसिड को खा सकते हैं। ए बी डी को इसमें है ऑप्शन बी, ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। ए एसिड को हम क्या, इडेबल एसिड है सर, समझ आता है, वो एसिड को हम क्या कर सकते हैं, खा सकते हैं सर, ठीक है। तो ये वीडियो को आप शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, पॉलिटेक्निक एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या सर आप लोग को समझ में आ रहा होगा क्या आर्मी आप जो है, आप अगर गवर्नमेंट कॉलेज चाहते हो तो आप ये वीडियो को जरूर देखें। अब आता है क्वेश्चन नंबर 49, 49 बोलता है butyric, butyric acid is found in. Butyric acid आपका रेन एसिड केक मीन्स कि जो केक आपका खराब हो जाता है, रेनसिड केक हो जाता है, उसमें ब्यूट्रिक एसिड पाया जाता है। क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा सर। क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा। अब आता है क्या नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका है 50। 50 बोलता है क्या, an indicator is one kind of following compound. Indicator आपका क्या है, वीक बेस और एसिड ओनली। क्या इंडिकेटर जो है आपका वीक बेस और एसिड का ओनली के इंडिकेटर आपका क्या बताता है, इंडिकेटर वीक बेस और एसिड जो है उस कंपाउंड को क्या, वो काइंड को क्या करता है, बताता है। क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा, वीक बेस और एसिड ओनली, ठीक है। ये बेस और एसिड को पहचानता है कि स्ट्रॉन्ग है, वीक है, ठीक है। कैसे इंडिकेटर, इंडिकेटर है जो, इंडिकेटर क्या करता है, इंडिकेटर आपका सिर्फ वीक बेस और एसिड को सिर्फ पहचानने में हेल्प करते हैं। समझ में आ गया, समझ में आ गया। अब ये आपके सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो थे एसिड बेस सॉल्ट का, वो मैं आपको डिस्कशन करवाया। प्लीज़ ये आप अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आपको इस तरह के इन्फॉर्मेशन वीडियो आपको मिलता रहेगा। Thank you sir.